नमस्कार, स्वागत है आपका Sansad TV पर। मैं हूं मनोज वर्मा और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Mudda Aapka. आज हम बात करेंगे पारंपरिक चिकित्सा पद्धति की। इस मुद्दे पर बात इसलिए करेंगे क्योंकि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने वैश्विक पारंपरिक औषधि केंद्र यानी global centre for traditional medicine की स्थापना के लिए भारत सरकार के साथ समझौता किया है। गुजरात के जामनगर में यह केंद्र स्थापित होने जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को इसका शिलान्यास किया। माना जा रहा है कि यह केंद्र भारत के आयुष उद्योग के लिए एक मील का पत्थर साबित होगा। यह भी कहा जा रहा है कि global centre for traditional medicine Bharat के लिए गेम चेंजर साबित होगा। कैसे और क्यों, इस पर बात करेंगे, इसे समझने की कोशिश करेंगे अपने खास मेहमानों के साथ। मेरे साथ इस समय जुड़े हुए हैं आयुष मंत्रालय के निदेशक विक्रम सिंह जी। विक्रम जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Sansad TV पर। हम बात करेंगे प्रोफेसर महेश व्यास जी से, जो प्रमुख हैं अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान के। महेश जी, आपका भी स्वागत है। और बात होगी रायपुर आयुष एम्स के चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर विक्रम पाई जी से। विक्रम जी, आपका भी स्वागत है, लेकिन शुरुआत आ, मैं आपसे करूंगा। विक्रम सिंह जी, आज आयुष आ, जो एक बड़ा कदम उठाया है भारत ने और डब्ल्यू एच ओ के साथ मिलकर जो कदम उठाया गया है, global centre for traditional medicine की स्थापना की जा रही है, इसको आप कैसे देखते हैं, कितना महत्वपूर्ण कदम है ये?
जी, मुझे लगता है कि ये आयुष या traditional medicine के साथ साथ भारतवर्ष के लिए और पूरे संसार के लिए एक रिमार्केबल अवसर है और दिन है। एक रेड लेटर डे है भारत के इतिहास में होने वाला है, क्योंकि अपने टाइप का ये पहला सेंटर है जो भारत में ऐसा खोला जा रहा है।
जी।
और इसमें भारत के प्रधानमंत्री जी ने जो प्रयास किए हैं, इंटरनेशनल डे ऑफ योगा के बाद ये दूसरी बड़ी उपलब्धि मानूंगा मैं आयुष मंत्रालय के लिए, पूरे भारत सरकार के कार्य कार्यक्रमों के लिए जो हम पे हम आगे करने वाले हैं।
जी, आ, ये डब्ल्यू एच ओ के साथ मिलकर तो समझौता हुआ है और global centre for traditional medicine, इसमें क्या क्या होगा,
देखिए
किस तरह का कार्य होगा, क्या लाभ इससे देश को होगा, दुनिया को क्या लाभ होगा?
जी देखिए, 2020 में जो नवंबर में आयुर्वेदा डेट था, उस दिन डब्ल्यू एच ओ डी जी ने ये घोषणा की कि global centre for traditional medicine Bharat में खोला जाएगा। इसका सबसे जो पहला फायदा होने वाला है कि जो traditional medicine है उसमें जो हमारा साइंटिफिक जो मॉडर्न साइंस है उसको इन्वॉल्व करके जो अल्टीमेटली 80% पॉपुलेशन ऐसा माना जा रहा है कि संसार की traditional medicine use करते हैं, उसमें चाहे वो आयुर्वेदा हो, एक्यूपंचर हो या हर्बल कॉम्बिनेशन हो, उसमें अभी जो डिफरेंट मेन ऑब्जेक्टिव्स हैं वो उसमें ये है कि पहला तो हमारा होगा कि इसमें जो एक डेटाबेस क्रिएट करना है और जो जो स्ट्रेटेजिक एरिया है, जो इनोवेशन है, उसको इंक्लूड करना है।
जी। जी।
उसके बाद इसको ऑप्टिमाइज करना है ताकि ट्रेडिशनल मेडिसिन ग्लोबल हेल्थ और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए यूज़ हो।
जी। आ, प्रोफेसर प्रोफेसर महेश जी, आप कैसे देखते हैं इस उपलब्धि को? क्योंकि लंबे समय से एक बात कही जा रही है कि योगा को पहचान मिली पूरी दुनिया में और अब भारतीय चिकित्सा पद्धति को पहचान मिलनी चाहिए। जो हिस्सेदारी वैश्विक स्तर पर होनी चाहिए थी वो अब तक नहीं थी, लेकिन कोरोना काल में भारतीय चिकित्सा पद्धति की जो मांग है, उसके प्रति जो चाहत है वो दुनिया में बड़ी है। आप कैसे देखते हैं इसको?
आ, निश्चित रूप से आज का जो दिन है हम सबके लिए बड़ी प्रसन्नता का दिन है।
जी।
और अभी तक जो आयुर्वेद चिकित्सा पद्धति है, हमारी जो पारंपरिक चिकित्सा है, ये भारतवर्ष में तो काफी प्रचारित थी और इस कोरोना काल में सभी लोगों ने इसका फायदा उठाया, इससे लाभ लिया और विश्व में भी ये पहुंची है। लेकिन ये जो global centre for traditional medicine है, जो डब्ल्यू एच ओ के माध्यम से भारत सरकार ने भारत में जामनगर में इसकी स्थापना के लिए जो आज शिलान्यास किया है, उसके माध्यम से पूरे विश्व में पहुंचेगा। तो मैं कहना चाहूंगा कि आयुर्वेद, हमारी जो पारंपरिक चिकित्सा पद्धति है, जो आयुष चिकित्सा पद्धतियां हैं, इनका पूरे विश्व को लाभ मिलेगा। और निश्चित रूप से आयुर्वेद जो है साइंटिफिक प्लेटफॉर्म पर रिसर्च के माध्यम से, अनुसंधान के माध्यम से बिल्कुल प्रूव है और इस सेंटर के माध्यम से इसकी एक्सेप्टेबिलिटी, स्वीकार्यता और अधिक बढ़ेगी और पूरा विश्व इसको स्वीकार करेगा। तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि हमारी पारंपरिक चिकित्सा पद्धति पूरे विश्व में वैज्ञानिक रूप में स्थापित होने जा रही है।
जी। आ, Vikram पाई जी, आयुर्वेद और पारंपरिक चिकित्सा के लिए कितनी अनुकूल स्थितियां हैं भारत के लिए?
आ, ये आज के ज़माने में अगर आज के दौर पे अगर देखा जाए तो नीड फॉर आवर है। देखिए, अभी जो हमारा हेल्थ सिस्टम है पूरे दुनिया में जो चल रहा है, जो मेनली डिसीज मैनेजमेंट की तरफ है, बट आयुर्वेद और आयुष चिकित्सा पद्धतियों को अगर देखा जाए तो ये सिर्फ बीमारियों का मैनेजमेंट के हिसाब से नहीं है, बट एक होलिस्टिक अप्रोच, वेलनेस अप्रोच इसमें ज्यादा है। जो आज के डेट में नीड फॉर आवर है कि बहुत जरूरी है कि बहुत सारे क्रॉनिक इलनेस या जिसको हम नॉन कम्युनिकेबल डिसऑर्डर्स का जो बर्डन है उसको कम करने में आयुष चिकित्सा पद्धतियों का बहुत बड़ा रोल है।
जी।
और ये आज हम, जैसे मैं जहाँ पे आज all India Institute of Medical Sciences जो रायपुर में काम कर रहा हूँ, यहाँ पे काफी इसका उपयोगिता भी हमें देखने को मिल रही है। इसी चीज में हमें हम संशोधन भी, अनुसंधान भी हमारा जारी है। तो ये बहुत जरूरी चीज है मेरे हिसाब से।
जी। W H O global centre for traditional medicine, जब हम इसकी बात करते हैं, जाहिर तौर पे दुनिया भर के जो देशों में, वहाँ के देशों के हिसाब से जो उनकी चिकित्सा पद्धति हैं, उसको एक प्लेटफार्म मिलेगा, शोध होगा, एक तरह के आंकड़े इकट्ठे होंगे। अगर हम इन्वेस्टमेंट की बात करें, निवेश की बात करें, इसको, इस पहलू को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, अगर आयुष सेक्टर की हम बात करें तो अभी 2020-21 में जो हमारी आयुष सेक्टर है उसको 18.2 बिलियन डॉलर की इंडस्ट्री हम मान सकते हैं, जो पिछले छः साल में, जो पहले 2014 में तीन बिलियन डॉलर थी, तो आप समझ सकते हैं कि सात साल में जो है छः गुना बढ़ी है, जो अपने आप में ह्यूज है। और फ्यूचर में भी ऐसा उम्मीद है कि ये अगर 20 परसेंट इसकी ग्रोथ होती है तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा मार्केट है। तो और जब global centre for traditional medicine के एस्टेब्लिश होने जाने से डेफिनेटली हमारे यहाँ पे जो आयुर्वेदा, यूनानी, सिद्धा, सोवारिपा, इन सब पद्धतियों का इनको फ़ायदा मिलेगा और हमारा सेक्टर और ज़्यादा ग्रो करेगा, सबको बेनिफिट होने वाला है। जो आज हम india में हम जो पेंडेमिक है इससे वैक्सीनेशन के अलावा जो हमारी ट्रेडिशनल मेथड्स हैं, चाहे उसमें तुलसी, गिलोय या जो हमारा हल्दी, उसको यूज़ करके, क्योंकि प्रधानमंत्री जी ने भी हर प्लेटफॉर्म पे ये बोला है कि जब भी वो even head of the state से बात करते हैं तो योगा और आयुर्वेदा की बात करते हैं। तो ये सेंटर होने से इसको हम एक नए प्लेटफॉर्म पे पहुंच गए हैं दुनिया में। तो मुझे लग रहा है कि एक रिमार्केबल अचीवमेंट है।
जी, एक ग्लोबल वैश्विक स्तर का कोई सेंटर बनना अपने आप में किसी भी देश के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि होती है। अगर मैं भारत की बात करूं तो गिने चुने होंगे, किसी भी देश के लिए एक बड़ी उपलब्धि होता है। बात चीन की आती है, चीन की भी अपनी चिकित्सा पद्धति है, उसका भी अपना प्रभाव दुनिया में है और भारत की जो चिकित्सा पद्धति है उनका भी अपना प्रभाव है। आप इसको कैसे देखते हैं, खासतौर से इस वैश्विक स्तर की जब हम बात कर रहे हैं, इतनी बड़ी उपलब्धि देश के लिए मिली है, चीन की चिकित्सा पद्धति है, भारत की चिकित्सा पद्धति को आगे भविष्य आप कैसे देख रहे हैं?
नहीं, देखिए, ग्लोबल सेंटर को कोई भी देश चाहेगा, कोई भी आ, हमारे कॉम्पिटिटर भी चाहेंगे, जहाँ पे जिनका ट्रेडिशनल मेडिसिन बहुत ज़्यादा जिनका you know market share है, लेकिन भारत में खुलना मुझे लग रहा है कि ये बहुत बड़ी जीत है और बहुत बड़ी उपलब्धि है।
जी।
इसको हम बिल्कुल ये कह सकते हैं कि हिस्टोरिकल इवेंट है ये ग्लोबल सेंटर का भारत में खोला जाना। और जहाँ तक बात है हमारी, जैसे अभी दूसरे वक्ताओं ने भी कहा कि हम लोग तो इसका फ़ायदा उठाते रहे हैं, अब global centre of traditional medicine के यहाँ होने से इसको हम ज़्यादा अच्छे से स्टैंडर्डाइज कर पाएंगे। अपने आयुर्वेदा के अलावा बाकी और दूसरे दूसरे देशों की भी हम सहायता करेंगे स्टैंडर्डाइजेशन करने में, रिसर्च में और टेक्नोलॉजी का यूज़ करने में। जैसे प्रधानमंत्री जी ने भी इस सेंटर के लिए पांच उद्देश्य दिए हैं, पांच उनने टारगेट दिए हैं, तो उनको अचीव करके ये देश का गौरव और ज़्यादा बढ़ाएगा।
जी, ये प्रमुख जो उद्देश्य, जो लक्ष्य प्रधानमंत्री जी ने दिए हैं कि सेंटर तो ग्लोबल स्तर का, वैश्विक स्तर का एक सेंटर तो बन रहा है, लेकिन जो उन्होंने लक्ष्य दिए हैं वो लक्ष्य क्या है और उस लक्ष्य का मायने क्या है?
हाँ, ये मायने बहुत अच्छे हैं। प्रधानमंत्री ने जैसे बोला है कि टेक्नोलॉजी को यूज़ करना है। अगर हम यहाँ पे डाटा क्रिएट करनी है, एक रिपोजिटरी की बात वो कर रहे थे कि एक रिपोजिटरी हाँ यहाँ पे क्रिएट करनी चाहिए ताकि इसका फ़ायदा सारी दुनिया उठा सके, जो यहाँ पे हमारा टेक्नोलॉजी में डेटा होगा, एनालिटिक्स होंगे उसके। दूसरा उन्होंने कहा है कि स्टैंडर्डाइजेशन, जैसा कि उन्होंने you know बताया कि भाई जहाँ तक आयुर्वेदा का सवाल है दूसरे देश में इसलिए नहीं हो पा रहा क्योंकि गुणवत्ता पे एक क्वेश्चन आ जाता है, तो इसका स्टैंडर्डाइजेशन किए जाना, टेस्टिंग किए जाना, इसको अच्छे से जो हमारे अभी स्टैंडर्ड्स हैं उनको इम्प्लीमेंट भी करना। फिर कोलैबोरेशन की वो बात करते हैं कि क्या हम ज़्यादा से ज़्यादा कोलैबोरेशन करें, क्या इंटरनेशनली हम लोग एनुअल कोई ऐसी मीट कर पाएँ, कोई चिंतन इसके बारे में कर पाए ताकि एक, एक शेयरिंग हो, इस तरह की वो उन्होंने बातें की है। और फिर जो है निवेश में इन्वेस्ट करें, अल्टीमेटली रिसर्च में इन्वेस्ट करें, जो निवेश हो वो रिसर्च के ऊपर हो ताकि उसका फ़ायदा सबको पहुंचे। तो मुझे लग रहा है कि जिस तरह से उन्होंने टारगेट दिए हैं ये हमारे लिए अपने आप में ही एक बड़ी बात है और हम डेफिनेटली इसको इम्प्लीमेंट करेंगे जो उन्होंने हमें उद्देश्य दिए हैं।
जी महेश जी, मैं आपसे गुणवत्ता की बात समझना चाहूंगा और खासतौर से शोध की बात भी मैं समझना चाहूंगा, क्योंकि एक तरफ शोध की बात होती है और फिर दूसरी तरफ गुणवत्ता की बात होती है। जब हम भारतीय चिकित्सा पद्धतियों की बात करते हैं, खासतौर से आयुर्वेद की बात करते हैं, यूनानी की बात करते हैं, होम्योपैथी की बात करते हैं, तो उस श्रद्धा की बात करते हैं, तो गुणवत्ता का सवाल वैश्विक स्तर पर आता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी इस ओर इशारा किया है और एक बड़ा मुद्दा ये बहस का बनता है वैश्विक स्तर पर कि ठीक है आयुर्वेद है, उत्पाद अच्छे हैं, लेकिन गुणवत्ता क्या है? इस पहलू को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, एक हम ये कह सकते थे कि प्राचीन काल में जो औषधियां व्यक्ति बनाता था तब उनको हम उन पैरामीटर पर उनका परीक्षण नहीं करते थे, लेकिन आज के युग में हर एक संस्थान में, चाहे वो महाविद्यालय हो, ग्रेजुएशन का हो, पोस्ट ग्रेजुएशन हो, वहां सभी जगह आजकल लेबोरेटरी की स्थापना है और यहाँ तक कि आयुर्वेद की जो औषधियां बनती है उनकी पूरी गुणवत्ता का प्रमाणीकरण, उसका परीक्षण किया जाता है और उस परीक्षण के साथ में ही उनका प्रयोग किया जाता है। तो कहने का अभिप्राय है कि हम अपने देश के स्तर पर जब इनका प्रमाणीकरण और गुणवत्ता को इतने अच्छे से देखते हैं, जब यही औषधियां विश्व स्तर पर अगर आगे बढ़ती है तो और प्रामाणिकता की तरफ और गुणवत्ता की तरफ हम ज्यादा आकर्षित होंगे, ज्यादा ध्यान देंगे। तो कहने का अभिप्राय मेरा यह है कि इसके माध्यम से ये जो global centre for traditional medicine जिसकी स्थापना हो रही है, ये अगर प्रारंभ होगा तो हमारी भारतीय पारंपरिक चिकित्सा पद्धतियां हैं, उनकी जो औषधियां हैं वो पूरे विश्व में पहुंचेगी, गुणवत्ता के साथ पहुंचेगी और उनकी गुणवत्ता का प्रमाणीकरण उनके ऊपर होगा। गुणवत्ता युक्त औषधियां तो वो है ही, और इसी रूप में चाहे वो All India Institute of Ayurveda हो, I T R A Jamnagar हो, ग्लोबल सेंटर जो है प्रारंभ किया है, आयुर्वेद के जितने भी सेंटर हैं ये इनकी गुणवत्ता के ऊपर विशेष रूप से ध्यान दे रहे हैं। और आने वाले समय में कोई भी व्यक्ति जो आयुर्वेद की औषधियां हैं, हर व्यक्तियों का यही विचार रहेगा कि आयुर्वेद की औषधियां सभी गुणवत्ता से युक्त है, सारे परीक्षण की कसौटियों पर कसी हुई है, उन परीक्षणों को पार करने के बाद में ही इनका प्रयोग किया जा रहा है।
जी डॉक्टर Vikram पाई जी, मैं आपसे ये समझना चाहूंगा कि वैश्विक स्तर पे जिस तरह से आ, कोरोना संक्रमण ने जो प्रभावित किया है पूरी दुनिया को, और उसके बाद जो चिकित्सा पद्धतियां हैं अलग अलग देशों की, ऐसे में आप जो भारतीय चिकित्सा पद्धति है उसकी भूमिका को कैसे देखते हैं? क्योंकि कोरोना काल से पहले अगर कोरोना संक्रमण की बात मैं करूं तो उससे दो साल पहले जो स्थितियां थीं उसमें खासा बदलाव आया है। दुनिया भर में इस बात को महसूस किया गया है कि जो traditional medicine है उसकी भी अपनी एक अहम उपयोगिता है, उसका एक अहम रोल है। आप कैसे देखते हैं इसको?
देखिए, कोरोना काल से पहले भी जो नॉन कम्युनिकेबल डिसऑर्डर्स पे जैसे बर्डन है, जैसे डायबिटीज पे शोध हो चुका है, प्रेवलेंस स्टडी हो चुका है, भारत और चीन लगभग बहुत ज्यादा डायबिटिक्स जो है आज भारत में है, और इवन हाइपरटेंशन, कार्डियक डिसऑर्डर्स, इन सब के जो बर्डन है काफी कोरोना से पहले ही बढ़ा हुआ था। और कोरोना की वजह से हमें ये समझ में आया हमारा हेल्थ सिस्टम कितना बर्डन में है और कितना बहुत ज्यादा इसमें स्ट्रेस में है। तो इस इसमें हमें ये समझ में आया कि इस बर्डन को कम करने के लिए आयुष चिकित्सा पद्धतियों को एक बड़ा भूमिका निभाना बहुत जरूरी है। और इसके लिए इसमें गुणवत्ता को मेंटेन करने के लिए संशोधन और पब्लिकेशंस जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के हो, इंटरनेशनल जर्नल्स में एक्सेप्टेंस हो, इस डिजाइन में हमें एक रिसर्च करना है। उसी से हमारी जो गुणवत्ता मेंटेन कर सकते हैं और संशोधन को जो है इंटरनेशनलाइज कर सकते हैं। जैसे हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में भी बना हुआ है कि इंटीग्रेशन के साथ इंटरनेशनलाइजेशन भी होना चाहिए आयुष का। तो ये इस दिशा में हमने ऑलरेडी काम शुरू कर दिया है। हमारे एम्स रायपुर के निदेशक महोदय प्रोफेसर नितिन एम नागर जी जी के हेल्प से, उनके एक विजन से हमने ऑलरेडी यहाँ पे एक साइमर का गठन कर लिया है, जिसका उद्देश्य है centre for integrative medicine education and research. यहाँ पे हमने गठन कर लिया है। और ऑलरेडी जो क्लिनिकल डिपार्टमेंट्स है, जैसे नेफ्रोलॉजी है, किडनी डिसीज में है, वहां पे जो उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करने के लिए और मेडिसिन के और थेरेपीज के जो साइड इफेक्ट्स को कम करने के लिए जो भी जरूरी चीज है आयुष के द्वारा जो किया जा सकता है। जैसे आज प्रधानमंत्री जी ने भी, माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी उनके संबोधन में कहा है कि एक प्रोटोकॉल डिजाइन करना है जो इंटीग्रेट कर पाए हम ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग हेल्थ कन्वेंशनल सिस्टम से उनके साथ मिलके मतलब मतलब पेशेंट्स को जितने ज्यादा आराम दे सके हम, और बर्डन जो है मॉडर्न हेल्थ केयर सिस्टम से जितना हो सके कम किया जाए। उस दिशा में हमने ऑलरेडी काम शुरू कर दिया है। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष का जो डिपार्टमेंट है, Central Council for Yoga and Natural Research in Yoga and Naturopathy, उनके साथ हमने एमओयू साइन करके एक centre for mind body medicine भी हमने यहाँ पे स्थापित कर लिया है और तीन प्रोजेक्ट ऑलरेडी हमने स्टार्ट कर लिए हैं।
जी।
तो आगे की दिशा में हमें और क्लिनिकल डिपार्टमेंट्स के साथ हम मिलके आगे बढ़ने वाले हैं।
जी।
तो जरूरी यहाँ पे यह है कि गुणवत्ता मेंटेन करने के लिए है प्रॉपर एक इंटरनेशनलाइज्ड इंटरनेशनल पब्लिकेशंस जो है बहुत जरूरी है। तो उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं और ये चीज हर एक को, हर एक आयुष या फिर टर्शरी केयर सेंटर है वहां पे करना बहुत जरूरी है।
जी। जी Vikram Singh ji.
और ये global centre of traditional medicine उस दिशा में एक बहुत प्रमुख मतलब एक पहल।
जी ठीक है, ठीक ठीक है ठीक है। Vikram सिंह जी, मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि ये सेंटर WHO के साथ jamnagar में जो बन रहा है, आ, खास तौर से अगर मैं बात करूं, निवेश की बात करूं, शोध की बात करूं, इसका खास तौर पर प्रधानमंत्री ने भी उल्लेख किया, इसके आने वाले समय में हमें क्या इसको लेकर तैयारी होने वाली है? क्योंकि मुझे लगता है कि जैसे योगा को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान मिली, उसके लाभ दूसरे रूप में भी हुए।
देखिए
हम ठीक है कि दुनिया की हम स्वास्थ्य की चिंता करते हैं, लेकिन साथ में भारत की आर्थिक दृष्टि से बेहतर स्थिति हो, उस दृष्टि से आप कैसे इसको देखते हैं?
देखिए ये एक कार्यक्रम एक आज है, एक जो कार्यक्रम कल से शुरू होने वाला है, जो global AYUSH investment and innovation summit है, जो कल परसों दरसों तीन दिन तक गांधीनगर गुजरात में, जिसका प्रधानमंत्री जी कल उद्घाटन सवेरे करेंगे, वो भी अपने आप में एक इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन समिट है, जहां पे बहुत से एमओयूज साइन हो रखे हैं, वो लाइंड अप है, एक्सचेंज भी होंगे और उसमें भी लगभग पाँच हज़ार करोड़ का निवेश की वहाँ से उम्मीद है। तो और इसके अलावा वहाँ पे जैसे मार्केट जो हम आगे किस तरह से डेवलप होगा, क्या-क्या हमारे पास फर्दर स्कोप है, मेडिकल वैल्यू ट्रैवल में हम क्या कर सकते हैं, किस तरह से उसको हम बढ़ा सकते हैं, बहुत सी चर्चाएं होगी उसमें, बहुत से वर्कशॉप्स हैं, एग्जीबिशंस हैं। तो मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा और बताना भी चाहूँगा कि इस कार्यक्रम में भी आप लोग ऑनलाइन ज़रूर जुड़ के और उसका फ़ायदा ले सकते हैं।
जी, मेडिकल टूरिज्म की बात होती है और भारत को एक उस उस दृष्टि से भी देखा जाता है कि काफ़ी बड़ा बाजार है और काफ़ी संभावना है। आप इस पहलू को कैसे देखते हैं? क्योंकि जब हम आयुर्वेद की बात करते हैं, भारतीय चिकित्सा पद्धतियों की बात करते हैं, तो मेडिकल टूरिज्म की भी एक बात आती है। उस
जी, आपको मैं ये बताना चाहूँगा कि केन्या के पूर्व प्रधानमंत्री की बेटी रोजमेरी को 2017 में ट्यूमर हुआ था, जिसकी वजह से 2019 में उनकी आईसाइट बिल्कुल ख़त्म के बराबर हो गई थी। केरला में वो आई है, श्री धीरम आई आयुर्वेदा आई हॉस्पिटल में उन्होंने ट्रीटमेंट करवाया और उनकी आईसाइट रिस्टोर हो गई। तो आप समझ सकते हैं कि मेडिकल ट्रैवल के लिए आयुर्वेदा और योगा कितना यूज़फुल हो सकता है भविष्य में। तो अभी ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वेलनेस के लिए भारत में आना चाहेंगे। traditional medicine जैसे जैसे बढ़ेगी, योगा जैसे वैसे बढ़ेगा, आयुर्वेदा जैसे जैसे बढ़ेगा, तो मेडिकल वैल्यू ट्रैवल भी भारत के लिए ऑलरेडी हम एशिया में तीसरे नंबर पे हैं और हमारा टारगेट है कि इसको और ज़्यादा बढ़ा के हम पहले नंबर पे पहुँचे।
जी आ, प्रोफेसर महेश जी, आ, जो आर्थिक पक्ष है इसका, ये ठीक है कि हम शोध करेंगे, अच्छी गुणवत्ता वाले उत्पाद बनाएंगे आयुर्वेद के या दूसरी जो चिकित्सा पद्धति हैं, लेकिन अगर मैं निवेश की बात करूं, आर्थिक पहलू की बात करूं, तो आप संभावनाओं को कैसे देखते हैं, खासतौर से अंतर्राष्ट्रीय स्तर की अगर हम बात करें?
देखिए, ऐसा है, जैसा कि अभी विक्रम सिंह जी ने बताया, अहमदाबाद में तीन दिन का 20, 21 और 22 ये जो ग्लोबल समिट है, ये ग्लोबल समिट खास तौर से जो है इन्वेस्टमेंट एंड इनोवेशन समिट है और इसमें कई देशों की भागीदारी है और न केवल भारत के अपितु विदेशों के भी भागीदारी इसमें होने के कारण यहाँ पर इस ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट में इसके लिए आयुर्वेद के लिए, आयुष पद्धति के लिए कौन-कौन सी कंट्री के माध्यम से क्या-क्या किया जा सकता है, ये सभी तीन दिन में हमारे सामने आएगा। और कई कंट्रियों का मतलब आगे रह करके देशों ने अपनी उत्सुकता इसमें जाहिर की है। तो मैं यही कहना चाहूंगा कि आज पूरा विश्व ये जो आयुर्वेद की, जो भारत की पारंपरिक चिकित्सा पद्धति है, आयुष चिकित्सा पद्धति है, इसको अपने अपने देश में स्थापित करने के उसमें इच्छुक है और इसके माध्यम से ही इसको निश्चित रूप से सभी देशों में फैलने का मौका मिलेगा और सभी देशों के व्यक्तियों को एक स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल जो आयुष पद्धति है उसका लाभ मिलेगा। और जैसा कि मेडिकल टूरिज्म की बात हुई तो इसका मेन कारण ये है कि आयुर्वेद के माध्यम से, जैसा एक एग्जांपल अभी विक्रम सिंह सर ने दिया था, ऐसे कई सक्सेस स्टोरी है कि कई देशों के व्यक्ति यहाँ पर चिकित्सा के लिए आज आते हैं, jamnagar में हो, दिल्ली में हो, बनारस में हो, जयपुर में हो, तो इन जो आयुर्वेद के सेंटर हैं, इन सेंटर में आज भी आते हैं। और इस प्रकार के ग्लोबल सेंटर की स्थापना होने से और आयुर्वेद का हर एक कंट्री में अगर प्रचार प्रसार हो जाएगा तो हो सकता है कि उनको ये सभी सुविधाएं उनके देश में भी मिले और यहाँ पर आने पर भी उनको बेहतर सुविधाएं मिलेगी और उनका विश्वास इसके ऊपर बढ़ेगा कि ये चिकित्सा पद्धति एक स्थापित चिकित्सा पद्धति है जो हमारी हर प्रकार की व्याधि को दूर करने में सक्षम है।
जी आ, Vikram Singh ji, global centre for for traditional medicine की स्थापना और भारतीय चिकित्सा पद्धति, जब हम इसकी बात कर रहे हैं तो भारतीय चिकित्सा पद्धति में ऐसी कौन-कौन सी चिकित्सा पद्धति हैं जो इसमें शामिल होती हैं, और अगर हम दुनिया की बात करें तो उसमें भी कौन-कौन सी खास तौर पे इसमें पद्धतियां शामिल होंगी जिन पर शोध किया जाएगा?
जी देखिए, अगर हम traditional medicine में अगर हम देखें तो बेसिकली जैसे traditional medicine को डब्ल्यू एच ओ डिफाइन करता है कि टोटल जिसमें हमारी नॉलेज है, प्रैक्टिस है या एक्टिविटी जो कि ट्रेडिशनली लोग इंडिजीनियसली और you know बहुत टाइम से अपने आप को हेल्दी रखने में, डायग्नोज करने में, फिजिकल और मेंटल वेलबींग को रखने में यूज़ करते हैं। इसमें जैसे हमारा आयुर्वेदा, योगा हो गया है और एक्यू पंचर है, चाइनीज है, या तमाम दूसरे देशों में हर्बल मिक्सचर्स हैं, हर्बल मेडिसिनल प्लांट को लेके है। तो जहाँ तक भारत का सवाल है तो हमें जैसे आयुष सिस्टम है, आयुर्वेदा है, यूनानी है, सिद्धा है, होम्योपैथी है, नेचुरोपैथी है, और उसके ऊपर नॉन जहाँ पे योगा हमेशा से इसमें एक कैटलिस्ट की तरह काम करता है। और मैं एक छोटी सी बात आपको और बताना चाहूँगा कि इंटरनेशनल योगा डे जब से 2015 से पूरे संसार में प्रधानमंत्री जी के आह्वान पर जब ये इंटरनेशनल डे ऑफ योगा पूरे संसार में मनाया जाने लगा है, तब से जो है योगा के प्रति एक नया जो उत्साह है वो पूरे संसार में पाया गया है और बहुत अच्छे से इस्टेब्लिश हो गया है।
जी
इस बार हम 2022 वाला जो इंटरनेशनल डे ऑफ योगा है उसको एक यूनिक तरीके से मनाना चाहेंगे। उसमें हम अपने देश को पूरा ब्रांड करना चाहेंगे और 75 आइकॉनिक प्लेसेस के ऊपर जो है योगा डेमोन्स्ट्रेशन इस बार होगा। वो आइकॉनिक प्लेसेस जो है वो चाहे वो हेरिटेज बिल्डिंग्स हों या बीचेस हों या ऐसी जगह जिसको हम एक हमारा मुकाम है, एक लेवल है, उनको हम प्रदर्शित करना चाहेंगे। और इसके अलावा एक पूरे योगा पूरे संसार को जोड़ने के लिए एक हमारा योगा रिंग का भी एक प्राविधान है, जिसमें जैसे सूरज 21 जून को जहाँ से उदय होगा वहाँ उस कंट्री के साथ डायरेक्ट टेलीकास्ट किया जाएगा कि किस तरह से वहाँ पे इंटरनेशनल डे ऑफ योगा मनाया है। जैसे जैसे लोकल टाइम पे सूरज बढ़ता जाएगा वैसे ही टेलीकास्ट इंडियन मिशंस के साथ मिलके और वहाँ पे जो लोकल ऑर्गेनाइजेशंस है जो योगा में पार्टिसिपेट करते हैं उनके साथ मिलके टेलीकास्ट किया जाएगा। तो पूरा इस तरह से एक रिंग बनाया जाएगा।
जी बिल्कुल, जाहिर तौर पे W H O global centre for traditional medicine Jamnagar में स्थापित होगा तो जाहिर तौर पर ये एक गेम चेंजर साबित होगा। गेम चेंजर केवल स्वास्थ्य की दृष्टि से नहीं बल्कि आर्थिक दृष्टि से भी, निवेश की दृष्टि से भी एक मील का पत्थर साबित होगा भारत के लिए, दुनिया के लिए, और इसके मूल में है वैश्विक कल्याण की भावना। विक्रम सिंह जी, आपने हमसे बात की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। विक्रम पाई जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। प्रोफेसर महेश जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो आज हमारे इस कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।